आज आपको लोकी का हल्वा बनाना सिकाने जा रहे हैं जो प्रोटीन से भरा हुआ है इसमें एक कप दूद 200 ग्राम सक्कर या पॉन कप सक्कर नापके ले सकते हैं और आदा किलो लोकी लोकी को छील लीजिए छील के धोलीजिए फिर धोके कदू कस कर लीजिए अब ये कदू कस हो गई है अब एक गैस पर कडाई गरम कीजिए उसमें एक या दो चम्मज देसी घी डालिए अब इसके अंदर लोकी डाल दीजिए लोकी डाल कर उसको पाच मिंट भूंजिए जब पाच मिंट भूंज के तयार हो जाए तो उसमें एक प्याली दूड डाल दीजिए दूड डाल के इसको दीमियाच पर हिलाते रहिए और दूड पूरा सूप जाएगा अब इसके बाद इसमें सक्कर डाल दीजिए अब इसको दीमियाच पर पाच मिंट तक चलाइए तक सक्कर का पानी ना सूप जाए बिल्कुल पानी सूप जाएगा कड़ईया से हलवा छूटने लगेगा अब यह हलवा तयार है इसको आप निकाल लीजिए किसी धाली में धंडा होने के लिए स्वादिश ठलवाबन के तयार है अच्छा लगे तो लाइक कीजिए नहीं तो डिसलाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी नई नई डिसेस लाते रहेंगे